नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई HRTC conductor की परीक्षा के बारे में। तो इसमें जो 170 प्रश्न पूछे गए थे, देखिए इस वाली वीडियो में हम पूरे के पूरे 170 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर एक, सिंधु घाटी के लोगों का इनमें से कौन सा मूल भोजन था? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, जौ। हालांकि इस प्रश्न में अभी थोड़ा सा सस्पेंस है क्योंकि इसमें गेहूं और चावल ये भी फसलें जो थी वो होती थी, ठीक है ना। लेकिन अभी जो हमारा उत्तर है वो जौ होगा। और अगला जो प्रश्न है देखिए, ऋग्वेद में समाहित है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वैदिक समय का इतिहास, विकल्प नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, बिंबिसार किससे संबंधित थे या किस वंश से संबंधित थे? तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा देखिए ये होगा हर्यंक वंश, ठीक है। तेईसवें तीर्थकर थे तो वो थे पार्श्व, ठीक है ना। चंद्रगुप्त द्वितीय की दूसरी राजधानी उज्जैन, तो इसका भी क्या है विकल्प नंबर सी सही होगा। कादम्बरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो कादम्बरी लिखा है बाणभट्ट ने, ठीक है। प्रश्न नंबर सात देखिए, सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, ये क्या था सामंत सेन ने, ठीक है। भारत का पहला मुस्लिम हमलावर कौन था? तो विकल्प है मोहम्मद बिन कासिम, डी इसका सही उत्तर होगा। नौरोज प्रवर्तित किया गया था, तो ये बलबन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, अकबर ने पानीपत का द्वितीय युद्ध किससे लड़ा था? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए हेमू। सिखों के अंतिम धर्म प्रचारक थे, सही उत्तर होगा गुरु गोबिंद सिंह। शिवाजी की राजधानी थी, विकल्प नंबर बी रायगढ़। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, भारत का पहला गवर्नर जनरल था, तो सही उत्तर होगा इसका विलियम बेंटिंक, विकल्प नंबर बी। प्रश्न नंबर चौदह है देखिए, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तानवे। अगला प्रश्न है, आर्य समाज आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प number A Swami Dayanand. Next प्रश्न है, बंबई में पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक कब हुई थी? तो सही उत्तर होगा इसका अठारह सौ पिचासी। The first Indian civil servant was, तो आईसीएस पूछा है देखिए, तो ये थे S N Banerjee, Satyendra Nath Banerjee. Next प्रश्न है, भारत में सविनय अवज्ञा की अपनी प्रथम लड़ाई महात्मा गांधी जी ने कहाँ जीती थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी चंपारण। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? तो ये बात कही थी बाल गंगाधर तिलक ने। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, विकल्प नंबर बी। प्रश्न नंबर इक्कीस है देखिए, इनमें से कौन सी प्राथमिक चट्टानें कही जाती हैं? तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए आग्नेय चट्टानें।
फिर है रिक्टर स्केल का उपयोग क्या नापने के लिए किया जाता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, भूकंप की तीव्रता। अगला प्रश्न है, सियाचिन हिमनद स्थित है, तो ये है काराकोरम श्रृंखला में। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, वायुमंडल का सबसे न्यूनतम स्तर क्या है? तो ये है विकल्प नंबर ए, क्षोभमंडल। सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं छः से बारह किलोमीटर, ए इसका सही आंसर होगा। वह महासागर जिसकी गहराई सबसे अधिक है, तो इसका उत्तर होगा प्रशांत महासागर। उच्च ज्वार भाटा को यह भी कहा जाता है, तो सही उत्तर होगा बृहत ज्वार। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 28, पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं ऑटोट्रॉफ्स। ठीक है, विकल्प नंबर बी। ओजोन क्षीणता का मुख्य कारण क्या है?
विकल्प number C carbon monoxide.
Next प्रश्न है देखिए, किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, एशिया। किस पेड़ की छाल से कुनैन निष्कर्षित की जाती है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, सिनकोना। कौन सा देश विश्व का चीनी का कटोरा नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है क्यूबा। मॉनसून क्षेत्र में अधिकतम वर्षा होती है ग्रीष्म ऋतु में। न्यूजीलैंड की राजधानी है विकल्प नंबर डी देखिए, वेलिंगटन। भारत की सबसे उत्तरी बिंदु पर सूरज की किरणें हमेशा होती हैं, तो विकल्प नंबर बी, तिरछी। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, हिमालय की रानी किसे कहा जाता है? तो यह है कंचनजंगा। सैंतीसवां प्रश्न है, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? विकल्प नंबर ए, नर्मदा। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? तो विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा जलोढ़ मिट्टी। अगला प्रश्न है, भारत में हीरा खदानें कहाँ स्थित हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा मध्य प्रदेश, विकल्प नंबर बी। भारत में कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी राज्य, तो यह है विकल्प नंबर सी, कर्नाटक। इनमें से कौन सी भारतीय संविधान की एक विशेषता नहीं है? तो देखिए अब इंडियन पॉलिटी से प्रश्न पूछे गए हैं हमारे राजनीति से। यह है कि कौन सी भारतीय संविधान की एक विशेषता नहीं है? सरकार का अध्यक्षीय स्वरूप, विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, सार्वत्रिक वयस्क मताधिकार प्रदर्शित करता है कि भारत एक ऐसा देश है जो कैसा है? विकल्प नंबर सी, प्रजातांत्रिक, डेमोक्रेटिक। ठीक है, प्रश्न नंबर तैंतालीस है देखिए, शिक्षा विषय संबंधित है, तो इसका जो सही उत्तर होगा समवर्ती सूची से। भारत संघ में एक नए राज्य, एक नए राज्य को स्वीकृति कौन देता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा संसद। भारतीय संविधान में किस संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, बयालीसवां। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे दे सकते हैं? तो विकल्प नंबर डी, उपराष्ट्रपति। मंत्रिपरिषद की बैठक का सभापति कौन होता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा प्रधानमंत्री। राज्यसभा का सभापति कौन है? भारत के उपराष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, भारतीय संसद है, तो इसका जो सही उत्तर होगा द्विसदनी।
प्रश्न नंबर पचास है, देखिए, मुख्यमंत्री की नियुक्ति होती है, तो ये होती है राज्यपाल के द्वारा। नेक्स्ट है, किन दो राज्यों का एक उभय उच्च न्यायालय है? तो इसका जो सही उत्तर होगा हरियाणा और पंजाब। अगला प्रश्न है, भारत में कितनी बार राष्ट्रपति ने आर्थिक आपातकाल की घोषणा की? तो विकल्प नंबर ए, कभी नहीं। बिना दल के प्रजातंत्र के पक्ष में कौन था? तो सही उत्तर होगा जेपी नारायण। सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेशीकरण क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर होगा विकल्प नंबर डी, निजीकरण। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए, कराधान एक साधन है, तो इसका जो सही उत्तर होगा राजकोषीय नीति। नीली क्रांति किससे संबंधित है? विकल्प नंबर ए, मछली उत्पादन से। प्रश्न नंबर सत्तावन है, देखिए, आंतरिक व्यापार किससे संबंधित है?
तो ये है साख बाजार से, विकल्प नंबर सी।
वैश्वीकरण का अर्थ है, विकल्प नंबर ए देखिए, घरेलू अर्थतंत्र का विश्व अर्थतंत्र से समेकन। अगला प्रश्न है, देखिए, भारतीय अर्थतंत्र एक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, मिश्रित अर्थतंत्र। राष्ट्रीय आय क्या है?
इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद।
अगला प्रश्न है, गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम प्रतिपादित किया, विकल्प नंबर सी, न्यूटन ने। नेक्स्ट है, किसी निकाय द्वारा उसे गति के गुण द्वारा धारित ऊर्जा क्या है? प्रश्न नंबर 62, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, गतिज ऊर्जा। प्रश्न संख्या तिरसठ देखिए, पदार्थ की भौतिक गति को गति के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण कहलाता है, तो विकल्प नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा 63 का संवहन। फिर है, मानव कर्ण की श्रवण परास क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। उसके बाद आता है, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकता है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा, अल्ट्रासोनिक के कारण। दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग होता है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, अवतल दर्पण का। अगला प्रश्न है, विद्युत बल्ब में फिलामेंट बना होता है, तो यह है टंगस्टन का। नेक्स्ट है हाइड्रोजन बम। अगला प्रश्न है देखिए, हाइड्रोजन बम आधारित है, तो यह है नाभिकीय, जो आपका यह है नाभिकीय संलयन पर, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट है देखिए, सीसा संचायक सेल में कौन सा एसिड प्रयुक्त होता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, सल्फ्यूरिक एसिड का।
फिर आता है ब्लीचिंग पाउडर है, तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर होना चाहिए था कैल्शियम हाइपोड्रॉक्साइड, जबकि यहाँ पर लिखा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो इनमें से कोई भी इसमें नहीं होगा, इसके सबको समान अंक मिल सकते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर इकहत्तर, ऊष्मा और विद्युत का सुचालक कौन है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी ग्रेफाइट। कांसा एक है, तो कांसा क्या है? एक मिश्रण है, ये अलग अलग चीज़ों से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट आता है आपका कांच श्रेष्ठ वर्णित है, तो ये एक अतिशीतित द्रव के रूप में है, ठीक है, सुपर कोल्ड लिक्विड। ओके, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, इनमें से कौन सा संश्लेषित बहुलक है? तो देखिए इसमें जो सही उत्तर होगा 74 का वो होगा आपका विकल्प नंबर ए नाइलॉन। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए इनमें से कौन सा एक वास्तविक सर्प नहीं है? तो इसका भी जो सही उत्तर होगा ये होगा विकल्प नंबर ए अंध सर्प या जिसको कहते हैं ब्लाइंड स्नेक। प्रश्न नंबर छिहत्तर है देखिए बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये होता है विटामिन बी की कमी से, लेकिन बी यहाँ पर कहीं भी नहीं है, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी इनमें से कोई नहीं। शरीर में जल की अधिकता के परिणाम स्वरूप होता है। इसका उत्तर क्या होगा? विकल्प नंबर डी इनमें से कोई नहीं। दर्द निवारक दवा को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं देखिए विकल्प नंबर ए एंटीबायोटिक्स। अगला है आपका पेसमेकर इज रिलेटेड टू, ये आपका हार्ट से, दिल जो है, ठीक है, यहाँ पर नहीं है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो जो आयरन पाया जाता है देखिए विकल्प नंबर ए है हरी सब्जियों में। उसके बाद बाद है देखिए चक्रवात संबंधित है प्रतिचक्रवात से, उसी तरह जैसे बाढ़ संबंधित है सूखा से, तो विकल्प नंबर डी होगा इसमें। देखिए चक्रवात का है प्रतिचक्रवात, cyclone is related to anti cyclone, उल्टा पूछा है ना, तो इसका क्या होगा? सूखा, ड्राउट। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में बी डी जी से सी एफ जे है, उसी प्रकार ई जी जे किससे संबंधित होगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प number C F I M. अगला प्रश्न है देखिए विषम युग्म को चुने, स्वर्ण का क्या है? आभूषण है, फिर उसके बाद आपका कपड़ा का वस्त्र है, लकड़ी से फर्नीचर और मिट्टी के बर्तन से मृत्तिका या क्ले जिसको कहते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर डी, क्योंकि मिट्टी के बर्तन से जो है मिट्टी का जो है मिट्टी नहीं, मिट्टी से जो है मिट्टी के बर्तन बनेंगे, इसलिए विकल्प नंबर डी क्या होगा? सही होगा। प्रश्न नंबर चौरासी देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से आठवां अक्षर और दाएं से सातवां अक्षर के बीच में कितने अक्षर हैं? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी ग्यारह। यदि पी ए एल ई का कूट दो एक तीन चार है, ई ए आर टी एच का कूट चार एक पाँच नौ जीरो है, तब उसी तरह P E A R L का कूट है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए दो चार एक पाँच तीन, विकल्प नंबर बी।
नेक्स्ट प्रश्न है, संख्या श्रेणी में लुप्त पद क्या है? तो देखिए बारह सौ छियानवे, छः सौ अड़तालीस, दो सौ सोलह, इनको आपने उल्टा करके देखना था। तीन गुना दो हो गए छः, छः को तीन से गुना करना है हो गए अट्ठारह, और अठारह को फिर दो से किया है, देखिए अठारह दुए छत्तीस, और उसके बाद छत्तीस को आपने तीन से गुना करना था, वो होगा एक सौ आठ, जबकि एक सौ आठ को हम दो से गुना करेंगे तो कितना होगा दो सौ सोलह। तो इसलिए विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, अक्षर श्रेणी में अगला पद क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर हो, होगा देखिए विकल्प नंबर डी। ठीक है। नेक्स्ट है, जावेद के भाई की बहन के पिता का भाई करीम है और करीम की पुत्री डॉली है। जावेद किस प्रकार डॉली से संबंधित है? तो वो है उसकी बहन। विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, एक बिंदु से प्रारंभ करके एक आदमी चार किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है, फिर वह अपनी दाईं ओर मुड़ता है और चार किलोमीटर चलता है, उसके बाद वह दोबारा दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर चलता है। आरंभ बिंदु से उसकी सही दिशा क्या है? तो इसकी जो सही दिशा होगी देखिए वो होगी उत्तर दिशा। क्लियर है। नेक्स्ट है, यदि उन्नीस सौ छियानवे में शुक्रवार को गणतंत्र दिवस मनाया गया था तो दो हज़ार में स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया गया होगा? सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, मंगलवार। प्रश्न नंबर इक्यानवे देख लेते हैं, हाल ही में किसको उनतीसवां सरस्वती सम्मान पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये है वासुदेव मोही को। क्लियर है। हाल ही में फ्रेंच गुयाना से कौन सा भारतीय उपग्रह प्रक्षेपित किया गया था? तो विकल्प नंबर बी है देखिए जी सेट थर्टी। अगला प्रश्न है, भारतीय सैन्य द्वारा हाल ही में संपन्न हुए सबसे बड़े विमान वाहित अभ्यास का क्या नाम है? तो इसका जो सही उत्तर है विंग्ड राइडर। ठीक है। हाल ही में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन के लिए कितने भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों का चयन हुआ है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी चार। अगला प्रश्न है देखिए, हाल ही में राष्ट्रपति के द्वारा घोषित किए गए संवैधानिक संशोधनों के बाद किस देश की संपूर्ण सरकार ने त्यागपत्र दे दिया? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी रूस। अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य 2020 के कौन सा राज्य 2020 को सुशासन संकल्प के वर्ष के रूप में मनाने जा रहा है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी हरियाणा। हाल ही में इलिसु, इलिसु डैम जो समाचारों में था किस देश में है? टर्की। प्रश्न नंबर अट्ठानवे है देखिए, किस कंपनी ने भारत की पहली ऑडियो सेवा सुनो की हाल ही में शुरुआत की? 98। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी ऑडिबल। तेरहवें दक्षिण एशियाई खेल 2019 में कौन सा देश पदकों की तालिका में शीर्ष स्थान पर?
इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी भारत।
अगला प्रश्न है, 150 रणजी मैच खेलने वाला पहला भारतीय कौन हुआ? तो इसका जो सही उत्तर होगा वसीम जाफर। हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल क्या है? तो यह है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही होगा। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात क्या है? तो सही उत्तर होगा नौ सौ बहत्तर।
हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का मुख्यालय कहाँ है? तो सही उत्तर होगा इसका रिकांगपिओ, विकल्प नंबर डी। हिमाचल की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, विकल्प नंबर बी गोविंद सागर। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा विकल्प नंबर ए शिल्ली। प्रश्न नंबर 106 देख लीजिए, हिमाचल प्रदेश में रावी नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो इसका जो सही उत्तर होगा बड़ा बंगाल। हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में गसोता मेला मनाया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर सी हमीरपुर। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश में कौन से जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए हमीरपुर। साच दर्रा चंबा को जोड़ता है, तो ये जोड़ता है आपका विकल्प नंबर ए पांगी से। हिमाचल प्रदेश में कियोंथल राजसी राज्य का संस्थापक कौन था? इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए गिरिसेन। अगला प्रश्न है, सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था? तो सुंदरनगर का जो पुराना नाम था देखिए विकल्प नंबर डी बानेद। किस वर्ष Himachal Pradesh school education board की स्थापना की गई थी? ये की गई थी 1968 में, लेकिन विकल्प है 1969, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। हिमाचल प्रदेश में रिवर राफ्टिंग का आरंभ किस वर्ष हुआ था? तो सही उत्तर है विकल्प नंबर डी 1989 में। हिमाचल के लाहौल स्पीति जिले में कुल कितनी विधानसभा निर्वाचन सीटें हैं? तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए एक। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश के परिवहन मंत्री कौन हैं? महेंद्र सिंह ठाकुर, विपिन सिंह परमार, गोविंद सिंह ठाकुर या फिर वीरेंद्र कंवर। तो ये प्रश्न जो है पहले छप गया था, इसके लिए इसीलिए इसका जो उत्तर होना चाहिए था वो होना चाहिए था गोविंद सिंह ठाकुर। ठीक है, विकल्प नंबर सी। अगला प्रश्न है देख लीजिए, गांधी जी पहली बार शिमला कब गए थे? तो इसका जो सही उत्तर होगा 1921। भारत में शिमला को ब्रिटिश राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प number B sir John Lawrence. Himachal सड़क परिवहन निगम एचआरटीसी किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो सही उत्तर है 1974। हिमाचल प्रदेश में सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो यह है विकल्प नंबर डी नीरथ। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर वॉर मेमोरियल स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ऑप्शन बी धर्मशाला। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पराशर झील स्थित है? तो पराशर झील है मंडी में। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा अदरक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए जिला सिरमौर ए। प्रश्न नंबर 127 देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश में प्रथम पंचवर्षीय योजना के लिए कुल आवंटित धनराशि लगभग कितनी थी? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी 5.27 करोड़। अगला प्रश्न है, नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल प्रदेश का अंशदान क्या है? विकल्प नंबर डी 25%। फिर उसके बाद है देखिए, Buddhist monastery in Himachal Pradesh पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए ओ सी हांडा। अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह ने प्रथम गुरु गोविंद सिंह ने दशम ग्रंथ का प्रमुख अंश कहाँ लिखा था? तो सही उत्तर होगा इसका पांवटा साहिब। पहाड़ी चित्रकला का सबसे पुरानी शैली, तो यह है कांगड़ा शैली। उसके बाद है अमृता शेरगिल कौन थी? तो ये थी एक प्रतिष्ठित भारतीय चित्रकार, विकल्प नंबर ए। एक सौ उनतीसवां प्रश्न देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दियोटसिद्ध मंदिर स्थित है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि दियोटसिद्ध जो मंदिर है वो है आपका हमीरपुर में। फिर आता है भुंडा उत्सव प्रतीक के बाद मनाया जाता है, तो यह है बारह वर्ष के बाद मनाया जाता है, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा।
इंग्लिश पोर्शन देख लेते हैं दोस्तों, 131 से 35 तक देखिए। इसमें हमने जो सही उत्तर है वो देना है, डिसाइड करना है चार में से। सबसे पहले है देखिए Ravi struck his head against the wall, तो बी इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है it is 14 years since I saw him, तो विकल्प number A. I will be at loss in this deal, ठीक है। Why don't you sit beside me, तो बी होगा इसका सही answer. Reena is as polite that everyone likes her. Next है देखिए चूज करेक्टली स्पेल्ट, तो स्पेलिंग चेक करनी थी हमने। देखिए सबसे पहले है पैसेंजर, तो ए इसका सही आंसर होगा। ड्राइवर की सी है, जबकि टिकट की जो सही स्पेलिंग होती है देखिए T I C K E T, transport T R A N S P O R T, transport. 140 का है देखिए authority A U T H O R I T Y. फिर उसके बाद है देखिए आपका choose the word which is opposite in the meaning, ठीक है, तो अपोजिट है देखना है। तो मैनेज का जो होता है देखिए वो होता है बंगल, जबकि शेम के लिए क्या होगा एग्जॉल्ट। हारमोनी का मतलब डिस्कॉर्ड और एरोगेंट मीन्स मीक। फिर लग्जरी है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर डी ऑस्टिटी। प्रश्न नंबर 146 है देखिए, इसमें ईडियम और फ्रेजेस पूछे गए हैं, इनके मीनिंग हमने देखने हैं। तो टू बी इन अबेंस का मतलब होता है इन सस्पेंस, ठीक है। To read between the lines मतलब to grab the hidden meaning, clear है। उसके बाद है टू मेक अ शॉर्ट, तो it means to achieve one's objective. Next है 149 harp on, to keep on talking, विकल्प number C. To lose face means to be humiliated, B इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। अब हमारा हिंदी वाला जो भाग है वो शुरू हो जाता है। इसमें देखिए सबसे पहले शुद्ध शब्द चुना, चुनने को कहा गया है, तो हृदय पूछा गया है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। विशेष विकल्प नंबर सी, उत्पन्न विकल्प नंबर ए, और उसके बाद है पूजनीय, तो विकल्प नंबर सी इसका सही होगा, और राजनैतिक विकल्प नंबर ए। अब देख लेते हैं संधि विच्छेद। तो सबसे पहले देखिए पवन, तो पवन का जो संधि विच्छेद है पो जमा अन पवन, उद्योग उत जमा योग, मनरथ मनोरथ, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी मनः जमा रथ मनोरथ।
प्रश्न संख्या एक सौ उनसठ देखिए, अन्वेषण, तो इसका सही उत्तर होगा अनुजमा एषण। परीक्षक परिजमा इक्षक, तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही होगा। लकड़ी शब्द है आपका, ये इनमें से कोई नहीं। क्लियर है। हाथी का स्त्रीलिंग है हथीनी। ठीक है, कायर का बहुवचन क्या रहेगा, कायर ही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, लखपति में समास है, तो लखपति में समास होगा आपका तत्पुरुष समास। ठगना का भाववाचक संज्ञा है ठगी। तेज का विशेषण तेजस्वी। फिर अतिरिक्त में उपसर्ग है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए अति। अगला प्रश्न है, अंग का पर्यायवाची है, तो इसका उत्तर होगा देह। अर्पण का विलोम होगा ग्रहण, जबकि बहुत बढ़ा चढ़ाकर कही हुई बात के लिए एक उपयुक्त शब्द है अतिशयोक्ति।
तो ये था दोस्तों हमारा जो hp conductor का एग्ज़ाम जो 18/10/2020 को कंडक्ट किया गया था। अगर इन प्रश्नों को डिस्कस करते समय मुझसे कुछ त्रुटि रह गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।